काफी समय से एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें आशीश नेरा महिंदर सिंग धोनी को गाली गलौच करते हुए दिखाई दे रहे हैं और गाली भी बहुत हाई-फाई वाली गाली जियां और अब लंबे समय के बाद 15 साल पुरानी ये घटना है और उसके बाद उस पर र उनके मूं से निकल आई थी और दरसल मैच का रोमांच इस कदर था कि वो उस तरफ ध्यान नहीं दे पाये थे हुआ कुछ यूँ था कि पाकिस्तान के टीम भारत आई हुई थी विशाखा पत्नम में एक मैच खेला गया जहां पर महिंदर सिंग धोनी ने 148 रन की पारी खे ला गया था और उस मुकाबले में बहुत ही ताबर तोड शुरुआत की थी 40 रन बनाये थे 23 गेंदों का सामना करते हुए शाहिद अफ्रेदी ने बतार सलामी बलेवास उन्होंने खुब धुनाई की थी एक छोड़ से बाला जी गेंबाजी कर रहे थे दूसरे छोड़ से आशीशनेरा गेंद वाजी कर रहे थे आशीशनेरा ने यह भी बताया कि उन्होंने उनकी गेंद पर जब एक छक्का लगाया उन्होने और उस से अगली ही गेंद पर उनका कैट्स जो है वो स्लिप और विकेट कीपर के वीच निकला और वो इतना सपका गए इतने गूसे म और उनको ऐसा नहीं करना चाहिए इस तरह की भाषा का इस्तेमाल उन्हें नहीं करना चाहिए था और अच्छी बात है कि उन्होंने इतने इस लंबे समय के बाद अपनी गलती का एसास किया लेकिन यह होना बहुत ही सभाविक है और इससे कोई भी खिलाडी इससे अपने दिल पर नहीं लगाता उमीद है कि महिंदर सिंग धुनी ने भी इस बात को अपने दिल पर नहीं लगाया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक करें और हमारे चनल को करना ना भूले